हाय, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे और आई होप आपके एग्ज़ाम भी बहुत अच्छे जा रहे होंगे। सो गाइस, आज का जो हमारा topic है आप देख सकते हैं जो कि हमारा B E G C one hundred thirty three और बुक का नाम है हमारा history of environment, यानी कि पर्यावरण का इतिहास। इस सब्जेक्ट के हम Important question answer को डिस्कस करेंगे और इसके जो नोट्स हैं आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे और ये जो वीडियो है इसके डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएंगे। तो देखिए ये जो हमारा सब्जेक्ट है मैं थोड़ा सा आपको समझा दूं, जो कि है हमारा पर्यावरण का इतिहास यानी कि history of environment. इसके नाम से हमें पता चल रहा है कि इस सब्जेक्ट में हम लोग पर्यावरण के बारे में यानी कि हमारे environment के बारे में बहुत सारी चीज़ें हम जानेंगे, उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन इसमें आएंगे। तो पहला जो हमारा क्वेश्चन है जो कि आप देख सकते हैं कि पर्यावरणीय इतिहास पर वाद विवाद पर टिप्पणी करनी है, यानी कि वाद विवाद मीन्स होता है डिबेट, यानी कि किसी topic पे लेके जब हम एक तरह से बहुत यानी कि अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू को रखते हैं, तो हम बहस करते हैं ना, वही। तो एक तरह से पर्यावरण का जो इतिहास है ना, इस पे भी डिफरेंट टाइप के लोगों ने अपने अपने विचार रखे हैं, इस पे बहस भी किया है, तो उसी को आपको सबसे पहले समझाना है। और एक चीज़ मैं बोल दूँ गाइज़, मेरी आवाज़ में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है because मुझे कोल्ड हो गया है और मुझे बोलने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, तो आई होप आप एडजस्ट कर लेंगे because आपका exam तीन तारीख को है और मुझे इसको जल्दी बनाना है because आपको चाहिए। सो, मैं ये वीडियो थोड़ा जल्दी ही इसको कंप्लीट करूँगी। तो आज सबसे पहले यहाँ पर परिचय यानी कि इंट्रोडक्शन डाल सकते हैं कि पर्यावरण का इतिहास है क्या, और उसके बाद हम लोग आते हैं पॉइंट के थ्रू यानी कि answer के थ्रू इसको समझते हैं। तो सिंपल सी अगर हम लोग क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो पर्यावरण का इतिहास जो है काफ़ी लंबा topic है और इस पे बहुत सारे लोगों ने अपने विचार और अपने बहस को रखा है, जिसको जैसे सही लगा है या जिस नज़र से उसने पर्यावरण को देखा है, रिसर्च किया है, तो उन्होंने अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू को रखा है। जैसे कि एक बहुत ही Important एरिया है जिसे हम डिस्कस कर सकते हैं, जो कि स्पेशली मानव समाज और प्रकृति का जो एक तरह से हमारे बीच जो संबंध है ना, उसको दिखाने की कोशिश करता है। और इसमें जो हमारी दृष्टिकोण है और जो औरों की दृष्टिकोण है उसको यहाँ पर उजागर किया गया है। तो जैसे पहला यहाँ दिया गया है आप देख सकते हैं, तो ये जो विवाद है ये स्पेशली पर्यावरण के इतिहास को एक स्वतंत्र यानी कि एक आज़ाद डिसिप्लिन के रूप में देखता है, जो कि इसे एक तरह से एक तरह से आप बोल सकते हैं पारंपरिक जो इतिहास है उसके हिस्से को शामिल करना चाहता है। कुछ जो विद्वान हैं उनका भी मानना है कि पर्यावरण का इतिहास जो है, कि पर्यावरण का इतिहास अपना एक विशेष दृष्टिकोण रखता है और इसकी कुछ विधियां हैं। यानी कि सिंपल वे में अगर मैं ये लाइन को आपको समझाऊं तो यानी कि पर्यावरण का जो इतिहास है वो बहुत ही अलग है, जो कि हमारे मानव समाज और एक तरह से हमारे पर्यावरण के बीच में एक गहरा संबंध तो रखता है।
और साथ में ये पूरी तरह से आज़ाद है, आप पर्यावरण को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, ये पूरी तरह से स्वतंत्र है और इसकी कुछ डिसिप्लिन है, कुछ नियम है जिसे आप तोड़ नहीं सकते हैं। अगर आप तोड़ते हैं तो फिर इसका आपको गलत रिएक्शन मिलेगा। तो सिंपल ये है। अब हम दूसरे विवाद पे आते हैं, जैसे कि इसमें लोगों ने कहा है, यानी कि इसको भी मैं आपको सिंपल में समझा दूँ है कि मानव का जो एक तरह से गतिविधि है, यानी कि जो लोग हैं, जो ह्यूमन्स हैं, उनके जो गतिविधियाँ हैं ना और एक तरह से पर्यावरण की जो गतिविधियाँ हैं वो एक दूसरे से बहुत ही अलग है। एक तरह से हम बोल सकते हैं मानव विवाद जो है वो एक तरह से पर्यावरण का केंद्रीय बिंदु है। और कुछ लोग मानते हैं कि, कि जो मानव है उनका जो एक्शन है, उनकी जो क्रियाएँ हैं ना, वो बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है पर्यावरण को। पर कुछ लोग ऐसे मानते हैं कि पर्यावरण का जो एक तरह से रिएक्शन है वो बहुत हद तक आकार देता है ह्यूमन को, यानी कि मानव समाज को। ये दोनों ही अपने हिसाब से अलग है और इनका कार्य भी अलग है। पर कुछ लोग कहते हैं कि आप पर्यावरण को कुछ कर नहीं सकते हो, पर्यावरण बहुत ज़्यादा शक्तिशाली है और ये हमें दिशा दिखाता है और इसकी भूमिका हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा है। तो ये भी एक विवाद है जिसे आप लिख सकते हैं। अब हम आगे आते हैं और तीसरा जो विवाद यहाँ दिया गया है वो है हमारा सस्टेनेबिलिटी। अब सबसे पहले मैं आपको समझा दूँ कि सस्टेनेबिलिटी क्या होती है। तो सस्टेनेबिलिटी का सिंपल मतलब ये होता है कि हम प्राकृतिक चीज़ों का ऐसे इस्तेमाल करें कि वो कभी भी ख़त्म ना हो और ना ही वो नुकसान हो, यानी कि अभी की जो जनरेशन है वो भी अच्छे से इस्तेमाल कर सके प्राकृतिक चीज़ों का, और साथ में फ्यूचर में जो लोग आए वो भी इस चीज़ का अच्छे से इस्तेमाल करें। सिंपल सा ये मतलब है सस्टेनेबिलिटी का। तो इसमें ऐसे टेक्निक आते हैं जो कि आपको ऐसे तरीके के थ्रू आप प्राकृतिक चीज़ों का यूज़ करें जो नुकसान ना हो और वो ख़त्म ना हो। पर अभी कुछ ऐसी भी चीज़ें लोग कर रहे हैं जिसके चलते ये बहुत ही मुश्किल हो गया है कि फ्यूचर में ये सारी चीज़ें बच सके। तो इस विवाद में लोग कहते हैं कि सस्टेनेबिलिटी यानी कि ऐसे कुछ तरीकों का संतुलन लेके हमें अच्छी चीज़ें बनानी चाहिए और एक तरह से पर्यावरण को क्षति ना हो, उसको बचाया जा सके और ये संतुलन जो है बचा रह सके। यानी कि सिंपल में एक तरह से जलवायु जो परिवर्तन होता है या फिर जो प्राकृतिक नुकसान होता है उससे बचाया जा सके। और इसमें भी लोग बहुत तरह के बहस करते हैं कि इसमें मानव का बहुत ज़्यादा हाथ है। अब हम आगे आते हैं तो सेम वही चीज़ें यहाँ पर थोड़ी सी दी गई है, आप इसको रीड कर सकते हैं। जो जो मेन पॉइंट है वही मैं आपको समझा रही हूँ। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि दो नंबर है। तो इसमें आपको करना है कि पर्यावरण के साथ खाना बदोश, जिसको इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं नोमेडिक, उसके संबंध की चर्चा करनी है। यानी कि सिंपल में सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि खाना बदोश होते क्या है, ये समुदायक होते क्या है, ये जो प्रजातियाँ होती है ये होती क्या है और पर्यावरण के साथ इनका क्या संबंध है आदिकाल से ही। तो देखिए खाना बदोश जो होते हैं ना, एक तरह से वो समुदायक होते हैं जो कि एक जगह टिक के नहीं रहते हैं, इनका कोई एक ठिकाना नहीं होता है, ये एक तरह से अलग-अलग जगह पे भटकते रहते हैं, कभी ये यहाँ रहेंगे कभी वो वहाँ रहेंगे।
इस तरह से इनका जीवन चलता है और उसके अकॉर्डिंग इनको अपने आप को ढालना भी पड़ता है बिकॉज़ ये अलग अलग जगह पे जाके रहते थे खाने के लिए, रहने के लिए अलग अलग इनको सुविधाएँ नहीं मिल पाती थी। इनको बंजारा भी बोला जाता है तो ऐसे आप समझ सकते हो। इनका जो कनेक्शन होता है ना, वो बहुत ज़्यादा नेचर से होगा, क्योंकि ये एक जगह नहीं रहते हैं, ये अलग अलग प्लेस पे जाते हैं और ख़ुद को वहाँ के अकॉर्डिंग ढाल भी लेते हैं। तो खाना बदोश जो समुदाय होते हैं और पर्यावरण के बीच एक गहरा संबंध होता है। पर्यावरण के साथ एक अपना अलग ही रिश्ता बनाते हैं। इनका जो जीवन शैली होता है, ये जहाँ रहते हैं, ये सब एक तरह से मौसमी आवश्यकता के अनुसार ये ढल जाते हैं और प्रकृति से इनका बहुत अच्छा कनेक्शन होता है और एक अच्छा संतुलन भी होता है। जैसे यहाँ पर कुछ पॉइंट के थ्रू समझाया गया है तो पहला पॉइंट मैं आपको समझा दूँ। तो इस पॉइंट में बहुत ही अच्छे से समझाया गया है इनका और पर्यावरण का संबंध। तो खाना बदोश जो समुदायक होते हैं ना, ये अपने संसाधन को एक तरह से जहाँ पर मिलती है ना नेचर से, ये वहाँ पर यूज़ करते हैं और फिर उसको छोड़ के दूसरे प्लेस पे चल जाते हैं। और ये एक तरह से पशुपालन करते हैं, शिकार करते हैं, मछली पकड़ते हैं और जंगल पे ये पूरी तरह से निर्भर रहते हैं और उसको नुकसान बिल्कुल नहीं करते हैं, क्योंकि वो एक जगह टिक के रहते नहीं है ना तो फिर वो वहाँ से उस चीज़ का इस्तेमाल करके फिर दूसरे जगह पे चल जाते हैं, जिससे उस भूमि को एक अच्छा समय मिल जाता है खुद को बनाने का और इससे पर्यावरण का भी नुकसान नहीं होता है। तो ये जो बैलेंस है वो बहुत ही अच्छे से बनाए रखते हैं। अब हम आगे आते हैं और इनका दूसरा जो तरीका है मौसम को या फिर नेचर को जानने का, वो कुछ इस तरह है कि ये जो होते हैं, ये जो जातियाँ होती है ना, ये अपना ज्ञान जो है पर्यावरण से बहुत ज़्यादा उनको मिलती है। बिकॉज़ उनकी ये जो पीढ़ी है ना, वो भी एक तरह से मौसम बदलाव, जो पर्यावरण है, जो वनस्पति है, उसको बहुत अच्छे से इस्तेमाल करना जानते हैं। जैसे जल का संसाधन कैसे किया जाए, इन सभी चीज़ का उन्हें बहुत अच्छा ज्ञान होता है। जैसे कि हम लोग बात करें तो रेगिस्तान के कुछ ऐसे खाना बदोश जो समुदायक होते हैं, जो कि पानी की पहचान बहुत अच्छे से किया और साथ में इसका प्रबंध वो कैसे कर सकते हैं, इसके मैनेजमेंट वो कैसे कर सकते हैं, ये सब चीज़ें उन्होंने बहुत अच्छे से सीखा। पर्वतीय क्षेत्र में कुछ समुदाय रहते थे तो वो अलग अलग प्लेस पे जाके खुद को देखे, खुद को पहचाने और बहुत अच्छा कनेक्शन बिल्ड किए नेचर के साथ। अब हम आगे आते हैं और आप तीसरा पॉइंट ये लिख सकते हैं कि खाना बदोश जो होते हैं, इनकी जीवन शैली और पर्यावरण के साथ इनका कनेक्शन और अच्छा इसलिए बनाती है बिकॉज़ पर्यावरण में हमेशा कुछ ना कुछ विपदा आती रहती है, जैसे कि जल सूख जाना, बाढ़ आ जाना और एक तरह से मौसम का बदलाव। तो इनसे ये पूरी तरह से सक्षम होते हैं उसको ढालने के लिए, खुद को उसमें एक तरह से ये संभाल लेते हैं और ये काफ़ी लचीले होते हैं कि ये मौसम के साथ खुद को ढाल लेते हैं और साथ में आपदाओं से रिलेटेड बहुत सारी जानकारी मिलती है, इसको कैसे मैनेज किया जाए वो सारी चीज़ें इनको बहुत अच्छे से जानकारी रहती है, क्योंकि ये अलग अलग प्लेस पे घूमते हैं, इनको हर चीज़ को ये कैसे मैनेज करना है उन सभी चीज़ों को ये देखते हैं और इस चीज़ का वो बहुत अच्छा ज्ञान जो है लोगों को भी देते हैं। तो इस तरह से खाना बदोश का जीवन भी अच्छा है स्पेशली इनका कनेक्शन जो है वो नेचर के साथ बहुत अच्छा है। तो ये सब पॉइंट आप लिख सकते हैं। इसमें जो मेन मेन चीज़ें हैं वो मैं आपको समझा रही हूँ, बाकी हिंदी में है, आप खुद भी पढ़ सकते हैं। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि तीन नंबर है। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आरंभिक आधुनिक भारत में वनों वानिकी पर संक्षेप में चर्चा करनी है। यानी कि स्टार्टिंग में जब आधुनिक भारत था तो उस समय जो जंगल थे ना और उनके बीच में एक तरह से पौधे वगैरह जो भी आप बोल सकते हो उनका संक्षेप आपको चर्चा करनी है। तो आंसर के थ्रू हम लोग इसको अच्छे से समझ लेते हैं। तो आप सबसे पहले परिचय यानी कि इसका इंट्रोडक्शन दे सकते हैं। तो और ये बहुत ही आदिकाल से ही हमारे जीवन में जंगलों का बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान रहा है, तो उसी चीज़ को आपको लिखना है। तो अगर हम लोग स्टार्टिंग में बात करें आधुनिक भारत में जो जंगल होते थे ना, उनकी स्थिति जो है वो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक एक तरह से परिवर्तन से प्रभावित होती थी। और लगभग सोलहवीं सदी से अठारहवीं सदी का जो समय था मुगल साम्राज्य का था। और इसके बाद जो क्षेत्रीय जो शक्ति का प्रभुत्व हुआ ना, एक तरह से वनों और इसका महत्व जो है कृषि में और अर्थव्यवस्था में यानी कि इकोनॉमिक में भी काफ़ी अच्छा बना। अब एक एक करके हम समझते हैं। अब हम आगे आते हैं और ये जो वन है यानी कि जंगल का प्रयोग और इसका महत्व क्या है, हम लोग इसका कहाँ उपयोग करते हैं और इसके इम्पोर्टेंस क्या है। तो स्टार्टिंग से ही हम देखते हैं कि आधुनिक भारत में कई प्रकार के हमें संसाधन मिले हैं वन से, जैसे कि लकड़ियाँ, ईंधन, चारा और औषधि। चारा मीन्स कि जो पशु होते थे उनके लिए हम देते थे और ख़ुद हम भी उसका व्यवहार करते थे, दवाइयाँ हम बनाते थे और विभिन्न प्रकार के वन उत्पादन के लिए ये महत्वपूर्ण है। लकड़ियों का उपयोग हम बहुत कार्य में करते थे। एक तरह से पहले लकड़ियों के घर होते थे, जलाने में हम यूज़ करते थे, हथियार बनाने में, जैसे कि वनों में जो बांस होते हैं, गोद होते हैं, डिफरेंट टाइप की चीज़ें हम बनाते हैं। और एक और चीज़ हम लोग बोले तो वन का हमारे जीवन में बहुत ही बड़ा स्थान है, बिकॉज़ हम जंगल को एक तरह से कुछ ऐसे पेड़ होते हैं जिनसे हमारा धार्मिक कनेक्शन जुड़ा होता है, जैसे कि हम एक तरह से बरगद की पूजा करते हैं, अलग-अलग पेड़ों की हम पूजा करते हैं, धार्मिक चीज़ों में भी हम इनको बहुत ज़्यादा मानते हैं। तो इस तरह से इनका महत्व बहुत ज़्यादा पहले से ही लोग इसको मानते हैं। जैसे कि आपने देखा हो कि पहले के समय में लोग अपनी मनोकामना को पूरा करने के लिए पेड़ों में धागे बांधते थे, भगवान का स्थान देते थे, डिफरेंट टाइप की लोगों की मान्यता थी और अभी भी ये है। अब हम आगे आते हैं और मुगल काल में ये जो फॉरेस्ट थे, ये जो जंगल थे या वन थे, इनका क्या महत्व था और क्या रोल था। तो मुगल काल में ही एक तरह से तो वन का हम डिफरेंट संसाधन में हम यूज़ करते थे और इसका मैनेजमेंट भी था। और एक तरह से इस काल में जो है एक तरह से जो राजा होते थे ना, वो वनों का यूज़ यानी कि फॉरेस्ट का यूज़ जो है एक तरह से सेना के उद्देश्य मीन्स कि वो अपनी रक्षा से यानी कि वो वनों का उपयोग अपनी रक्षा के लिए करते थे। जैसे कि लड़ाई हो रही है और किसी देश से जब हमला होता है तो सैनिक लोग जो थे जंगल में छुप जाते थे और इस तरह से वो वार करते थे। इस तरह से लड़ाइयाँ में भी लोग वनों का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते थे और एक तरह से वनों से वो डिफरेंट टाइप की चीज़ें तो बनाते थे।
व्यवसाय में इसका यूज़ होता था, बिजनेस में लोग इसका यूज़ करते थे और साथ में बागवानी में। बागवानी का मतलब होता है बगीचा। तो आप हम लोग जैसे अभी के टाइम में आप देख सकते हैं कि बहुत सुंदर सुंदर पेड़ लगाए जाते हैं फूलों के और एक तरह से पार्क रेडी किया जाता है। जैसे बड़े बड़े पार्क का नाम आपने सुना होगा, लोग घूमने जाते हैं। तो ऐसे बागवानी पहले भी होती थी जहाँ पर बहुत ही सुंदर से एक प्लेस पे बागवानी की जाती थी, डिफरेंट टाइप के हमें वहाँ पर पेड़ मिलते थे। तो ये मुग़ल काल से ही हमें देखने को मिलती है और ये नेचर की सुंदरता को और अच्छा बना देती है। तो ये भी प्रथाएँ जो है एक तरह से इसका एक हिस्सा है मुग़ल काल से ही। अब हम आगे आते हैं कि जंगलों का संरक्षण और इसका हम लोग एक तरह से मैनेजमेंट कैसे किया जाता था पहले। तो देखिए, जंगल को बचाना भी एक बहुत ही बड़ी समस्या थी, बिकॉज़ जंगल से हम बहुत कुछ करते हैं हमारे बिजनेस में और डिफरेंट प्लेस पे हम यूज़ करते हैं। तो उस समय में भी जो है वन को बचाने के लिए डिफरेंट टाइप के प्रयास किए गए, जैसे कि वनों की एक तरह से कटाई पे रोक और परंपराओं के अकॉर्डिंग पेड़ों को ना काटना, ये सारी चीज़ें जो है उनको बचाने के लिए लोगों ने स्टार्ट कर दी। जैसे आपने सुना होगा चिपकू आंदोलन, इसमें दिया नहीं है, बट चिपकू आंदोलन जो है वो पेड़ों को बचाने के लिए इसको शुरू किया गया था। उसी तरह से डिफरेंट टाइप के चीज़ों का लोगों ने यूज़ किया कि पेड़ों की कटाई बंद हो सके और अधिक से अधिक हम पेड़ों को लगा सके और ये जो जंगल है उसको हम कभी भी ख़त्म ना होने दें, क्योंकि इससे हमें बहुत सारी चीज़ें मिलती है। तो ऐसे कुछ तरीक़ों का इस्तेमाल किया गया और वनों को बचाने और इनका सही से मैनेजमेंट के लिए लोगों ने यूज़ किया। अब हम आगे आते हैं कि बदलती परिस्थितियाँ, यानी कि जैसे जैसे हम लोगों ने नेचर का शोषण करना शुरू किया, स्पेशली वन को यानी कि जंगलों को, तो इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव हमें 18वीं सदी से 19वीं सदी के बीच में मिला। जैसे कि लोगों ने एक डिफरेंट टाइप की घर निर्माण के लिए, रास्ते बनाने के लिए और डिफरेंट टाइप के कारखानों को बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा पेड़ों की कटाई की, जंगलों को साफ़ करना शुरू किया। तो इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव जो है वो हमारे पर्यावरण पे देखने को मिला, बहुत ज़्यादा मिला। इससे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। जैसे कि अगर मैं आपको समझाऊं कि इसमें हमें जंगली जानवर मर गए, साथ में जो चिड़ियाएँ और जो नेचर का ब्यूटी है वो बहुत हद तक कम होने लगा। इसका प्रभाव तो पड़ेगा ही। तो बस ये चीज़ें हमें देखने को मिली, तो इसमें ये सब पॉइंट आप ऐड कर सकते हैं। अब हम आगे आते हैं और चार नंबर क्वेश्चन में आपको करना है कि भारत में प्रकृति के संरक्षण के इतिहास का विवरण, यानी कि हम एक तरह से प्रकृति को कैसे हम बचा सकते हैं, उसका हम कैसे सुरक्षित कर सकते हैं, उसी चीज़ को आपको अच्छे से विवरण करना। जैसे कि आप इसका परिचय में लिख सकते हैं कि प्रकृति का संरक्षण। तो देखिए संरक्षण क्या होता है ना, सबसे पहले मैं ये आपको समझा दूँ, फिर हम आगे समझेंगे।
तो संरक्षण का मतलब होता है कि किसी चीज़ को बचाना, किसी चीज़ को सुरक्षित करना। तो यहाँ पर प्रकृति को कैसे सुरक्षित किया जाए था, तो उसी के इतिहास के ऊपर आपको लिखना है। तो देखिए, भारत में प्रकृति के संरक्षण का इतिहास जो है वो प्राचीन काल से लेकर अभी तक ये चल रहा है और ये डिफरेंट तरीकों से चल रहा है। जैसे कि पहले लोग अपनी धार्मिक और सांस्कृतिक परंपरा के माध्यम से वो पेड़ों को बचाते थे, पर अब इसमें क्या हो गई है ना कि हम एक तरह से वैज्ञानिक तकनीकों को ला दिए हैं। तो वो कौन-कौन से हैं वो हम समझते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो प्राचीन और मध्यकालीन जो काल था, तो उसमें एक तरह से प्राकृतिक संरचना के लिए यानी कि उसकी सेफ्टी के लिए जो है वैदिक काल से ही देख सकते हैं। जैसे कि हमारे ग्रंथों में, जैसे कि ऋग्वेद में, उपनिषद और पुराणों में एक तरह से प्रकृति के जो तत्व होते हैं ना, प्रकृति के जो पार्ट होते हैं ना, उसकी हम पूजा करते हैं और उसको बचाने के बारे में बहुत ही डीपली बताया गया है। जैसे कि हम वृक्षों, नदियों और पशुओं को पवित्र मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं। तो ये सब चीज़ें दी गई है। जैसे कि आप यहाँ पर एक एग्जाम्पल में लिख सकते हैं कि अशोक जो महान थे, जो कि सम्राट थे, तो उन्होंने तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में ही जो शिलालेख होता है ना, उस पर उन्होंने पशुओं और एक तरह से वृक्षों को बचाने का एक तरह से आदेश दिया है। तो इस तरह से प्राचीन काल से ही हमें ये जो चीज़ें हैं पेड़ों को बचाने के ऊपर हमें पहले से ही लोग सावधान करते आ रहे हैं, पर कोई सुनता कहाँ है, है? अब हम आगे आते हैं और मध्यकालीन में भी एक तरह से आप लिख सकते हैं, जैसे कि मुगल काल में, में बाबर और एक तरह से अकबर ने अपने शासन में जो है सुंदर सुंदर बाग बनाए थे, बगीचे बनाए थे और उसको अच्छे से प्रबंध किया था कि इसमें जो है चीज़ें सुरक्षित रखी जाए और इसका लोग नुकसान ना करें। तो डिफरेंट टाइप के समय में लोगों ने अपने अपने तरीकों से जो है वो प्रकृति को बचाने की कोशिश की है और उसे दिखाया है कि नहीं, इसका नुकसान हमें नहीं करना है, इसका हमें इस्तेमाल करना है पर प्यार से करना है, जबकि इसको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अब हम आगे आते हैं तो अगले पॉइंट में आप ऐड कर सकते हैं कि औपनिवेशिक काल। तो औपनिवेशिक काल यानी इसको इंग्लिश में हम लोग कॉलोनिज्म बोल सकते हैं। जब डिफरेंट देश जो है अलग-अलग देशों पे हमला करने लगे तो वहाँ की संस्कृति, वहाँ के वन को भी नुकसान बहुत ज़्यादा पहुँचा है। स्पेशली ब्रिटिश जो उपनिवेश शुरू हुआ था तो उस टाइम तो वनों की बहुत ज़्यादा क्षति हुई थी, पर बाद में लोगों को लगा कि नहीं ये बहुत ज़्यादा खतरा है, तो फिर 1865 में इंडियन फॉरेस्ट एक्ट जो है वो पास किया गया था, जिसमें वनों को सुरक्षित करने के ऊपर कानून बनाए गए थे। और फिर 1894 में पहली बार राष्ट्रीय वन नीति बनाई गई थी, जिसमें आप पेड़ों को नुकसान नहीं कर सकते हो और अगर आप पेड़ काटते हो तो उससे ज़्यादा पेड़ों को आपको लगाना पड़ेगा। तो इस तरह के कानून भी बनाए गए जब लोगों ने बहुत ज़्यादा कॉलोनिज्म बनाना शुरू किया और अलग-अलग जंगलों को नुकसान किया। तो।
अब हम आगे आते हैं कि स्वतंत्रता के बाद, यानी कि भारत जब स्वतंत्र हुआ तो उसके बाद भी जंगल को लेकर जो विवाद चल रहे थे उस पर भी बहुत सारे एक तरह से कानून बनाए गए वनों को सुरक्षित रखने के। ये सारे यहाँ पर दिए गए हैं, आप नोट कर सकते हैं। और इसके पीछे उद्देश्य यही था कि हम पेड़ों को बचा सकें और जो जंगल है वो पूरी तरह से ख़त्म ना हो। अब हम आगे आते हैं जो कि आधुनिक युग। आधुनिक युग यानी कि अभी के समय में भी जो है हम देखते हैं कि हमारे पर्यावरण में जो हमारी बायोडाइवर्सिटी है या फिर छोटे जू है या बड़े जू है, उनको संरक्षित करने के लिए भी पर्यावरण में बहुत सारे ऐसे कानून बनाए गए जो कि एक तरह से इनको बचाया जा सके। और डिफरेंट टाइप के लोगों ने एक तरह से इंटरनेशनल लेवल पे जो है एक तरह से संरक्षण के नियम और भी रास्ते खोजने लगे कि हम लोग कैसे इसको बचा सकते हैं और हम ऐसे इनका उपयोग करें कि नुकसान ना हो और इनका बैलेंस जो है वो बना रहे। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि पाँच नंबर है और ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि है ग्रीन पीस आंदोलन की वृद्धि पर आपको टिप्पणी लिखनी है, जिसको हम लोग बोलते हैं ग्रीन पीस मूवमेंट। अब ये आंदोलन क्या है, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं, देन इसके थ्रू हम समझेंगे। तो देखिए, ग्रीन पीस जो आंदोलन है ना, तो ये उन लोगों का आंदोलन है जो कि प्रकृति को विनाश से बचाना चाहते हैं और इनका लक्ष्य है कि हम एक ऐसी दुनिया की कल्पना करें या फिर ग्रह की जो हमेशा हरा भरा हो, स्वस्थ हो और जहाँ पर शांति हो और आने वाली पीढ़ियों के लिए ये सारी चीज़ें हम अवेलेबल करा सके। तो ये इन लोगों का लक्ष्य है, आप बोल सकते हो। अब आंसर के थ्रू हम इसको और अच्छे से समझ लेते हैं। तो देखिए, ये जो आंदोलन है ये अभी मैंने बताया कि ये प्रकृति को बचाने के लिए शुरू किया गया था, जो कि 1971 में शुरू हुआ था, कनाडा में इसकी स्थापना हुई थी और इसका उद्देश्य यही था जो अभी मैंने बताया कि पर्यावरण को एक तरह से बचाया जा सके और विश्व में जो है एक तरह से शांति बनाने का जो जागरूकता है वो लोगों तक पहुंचाई जा सके और एक तरह से समाज को एक अच्छा समाज बनाने का इनका लक्ष्य था। हम आते हैं कि आरंभिक काल में ये कैसे शुरू हुआ और किसने इसको स्टार्ट किया। तो देखिए, स्टार्टिंग में जो गिनी पिग जो आंदोलन शुरू हुआ था जो कि 1971 में हुआ था और ये एक छोटे से समुदाय जो कि अमेरिकी परमाणु परीक्षण का विरोध करने के लिए इन्होंने इस चीज़ को शुरुआत की थी, जो कि एक पुरानी मछली पकड़ने की नाव से एक तरह से द्वीपों में ये एक तरह से इसकी छोटी स्टोरी है जो कि बाद में ये जो बातें हैं वो मीडिया तक पहुँच गई और उसके बाद ये जो आंदोलन है वो काफ़ी आगे तक फैल गया। अब हम आगे आते हैं और इसका विकास और इसका विस्तार कैसे हुआ उसे भी हम समझ लेते हैं। तो 1970 से 1980 के बीच में ये जो प्रजाति थी ना, जो गिनी पिग आंदोलन शुरू हुआ था ना, ये काफ़ी दूर तक फैल गया था और इसमें इन्होंने इस परमाणु जो मुद्दे हैं बहुत सारे एरिया में इन्होंने काम किया। जैसे कि आप देख सकते हैं हैवलिंग जो कि है वेलिंग, सेल हंटिंग और परमाणु जो लोग परीक्षण करते थे उसको रोकने के लिए इन्होंने बहुत प्रयास किया और ये बातें जो है वो अंतर्राष्ट्रीय मीडिया तक पहुंच गई और इससे इस लोगों को काफ़ी सपोर्ट मिला और एक तरह से इनका ये आंदोलन जो है काफ़ी सफल साबित हुआ।
और इस प्रकार से ये जो एक तरह से आंदोलन है वो फिर रुका नहीं और ये डिफरेंट एरिया में नेचर से जो रिलेटेड थे उसमें इन्होंने काम करना शुरू किया। जैसे कि समुद्र प्रदूषण हो गया, जल परिवर्तन हो गया और भी मुद्दों पर इन्होंने काम करना शुरू किया और एक तरह से नेचर को पूरी तरह से संरक्षण करने के लिए इन्होंने डिफरेंट टाइप के प्रयास किए। और यहाँ पर इनके वैश्विक प्रभाव यानी कि पूरी दुनिया पर इनका क्या प्रभाव पड़ा वो सब देख सकते हैं। इससे लोगों के अंदर भी जागरूकता आई और इंटरनेशनल लेवल पे लोग जो है एक तरह से इनका सपोर्ट करने लगे और इनको और ज़्यादा सपोर्ट मिलने लगा और एक तरह से ये जो है डिफरेंट टाइप के कार्य करने लगे। तो ये एक सफल एक तरह से आंदोलन चला जैसे आप बोल सकते हो, जिससे पर्यावरण को काफ़ी ज़्यादा राहत मिली और लोगों ने इसका पूरा सपोर्ट किया। अब हम आगे आते हैं और हमारा छः नंबर जो क्वेश्चन है जो कि है भारतीय दार्शनिक परंपरा में पेड़ पौधे और पशुओं ने क्या भूमिका निभाई। तो ये तो बहुत इजी है, इसको मुझे ज़्यादा समझाने की भी ज़रूरत नहीं है कि भारतीय दार्शनिक जो परंपरा है उसमें पेड़ पौधे का और एक तरह से पशुओं का कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल है। एक तरह से हम लोगों ने जो ऊपर डिस्कस किया उससे काफ़ी ज़्यादा मिलता जुलता है। तो सबसे पहले आप परिचय लिख सकते हैं और उसके बाद आप लिख सकते हैं कि भारतीय दार्शनिक परंपरा में पेड़ पौधों और पशुओं को हम बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट मानते हैं और इनकी भूमिका भी बहुत ज़्यादा है, चाहे वो लोगों के जीवन में हो, समाज में हो या धार्मिक हो या फिर सांस्कृतिक, हर क्षेत्र में इनका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल है। बिकॉज़ पेड़ पौधे जो है एक तरह से जब हरे भरे रहते हैं तो संसार भी बहुत सुंदर लगता है और हमारे आसपास का जो माहौल है वो बहुत ही सुंदर दिखता है। और इस हिसाब से हम जो है प्रकृति की पूजा करते हैं। जैसे कि आपने पहले सुना होगा कि हमें जो आदिवासी होते थे वो जंगलों में पेड़ों की तो पूजा करते थे, साथ में नदियों की, जंतुओं की और उनका डिफरेंट एक तरह से उनका पर्पस भी होता था, जैसे कि बिजली की पूजा करना, बारिश हो तो फिर इंद्रदेव की पूजा करना और साथ में वो एक तरह से पेड़ों को भी पूजा करते हैं, जैसे कि तुलसी का पेड़ हो गया, बरगद हो गया, एक तरह से पीपल का पेड़, ये सब जो पेड़े हैं ना तो ये सब हमारी संस्कृति में अभी भी लोग मानते हैं और इनका एक अलग लेवल में इनका अलग ही स्थान है। तो ऐसे आप बोल सकते हो। अब दूसरे पॉइंट में आप ऐड कर सकते हैं कि पशुओं को भी लेकर लोगों की जो मान्यता है वो अलग है, क्योंकि हम इनको भगवानों से जोड़ते हैं। जैसे कि आपने सुना होगा माता जी की जो सवारी होती है शेर, तो शेर की एक अलग मान्यता होती है। शिव जी की हम लोगों ने सुना है जो कि बसहा बैल जैसे कि हम लोग बोलते हैं, तो वो उनका एक तरह से सवारी है, तो उसकी एक अलग मान्यता होती है। गाय की हम पूजा करते हैं और इनका एक अलग ही श्रेष्ठ स्थान है। ऐसे आप यहाँ पर ये सारे पॉइंट को अच्छे से लिख सकते हैं कि ये बहुत ही लंबी कहानी है और आप इसको अच्छे से अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं।
अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि सात नंबर है। तो इसमें आपको करना है कि भारतीय दर्शन में जल को किस प्रकार वर्णित किया गया है, यानी कि अगर हम भारत की संस्कृति को उठाते हैं या फिर इतिहास को, तो जल को हम किस रूप में मानते हैं वो चीज़ें, तो ये भी आप बहुत ज़्यादा कनेक्ट कर पाएंगे गंगा जी के स्टोरी को अगर हम लोग बात करें तो। तो सबसे पहले यहाँ पर आप इसका परिचय लिख सकते हैं कि भारत दर्शन में जल को एक बहुत ही महत्वपूर्ण और एक पवित्र यानी कि बहुत ही प्योर तत्व के रूप में माना गया है, जिसे प्रकृति संरक्षण। अब मैं यहाँ पर एक स्टोरी आपको ऐड करूँगी कि, कि गंगा जी की स्टोरी आपने सुनी होगी कि उनका जो कहानी है वो वेदों से ही लिखा गया है, वो स्वर्ग से धरती पर कैसे आई और उनकी पूरी कहानी जो है एक तरह से लोग अभी भी सुनते हैं और उस पर काफ़ी ज़्यादा बिलीव करते हैं। तो सेम चीज़ है पानी की, यानी कि पानी को हम बहुत ही पवित्र मानते हैं बिकॉज़ कि पानी जो है हमारे लिए एक तरह से अमृत है। अगर पानी नहीं रहेगी तो कोई भी जीव जो है वो नहीं रह सकता है। तो इसकी अलग-अलग स्टोरी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैंने लिया है वेदों में। तो वेदों में भी जल को जीवन दायिनी और इसके बहुत सारे जो गाथाएं हैं वो लोग मानते हैं और उन्होंने जल के महत्व को बहुत ही अच्छे से बताया है। और उसी प्रकार से पुराणों में भी जल को बहुत ही अच्छे से वर्णित किया गया है, जैसे कि उन्होंने नदियों की बहुमुखी जो नदियाँ हैं यानी कि नदियों के डिफरेंट रूप को उन्होंने एक तरह से देवियों के नाम से कनेक्ट किया है। जैसे कि वो मानते हैं कि गंगा, यमुना, सरस्वती, नर्मदा और कावेरी जैसी जो नदी है वो धार्मिक और पवित्रता का प्रतिनिधित्व है और वो जो है नदियाँ जो है वो एक तरह से पूरी दुनिया में जो है बहुत ही फेमस है और लोग इनको बहुत ज़्यादा मानते हैं। स्पेशली गंगा जो रिवर है बहुत ज़्यादा लोग मानते हैं और इसका एक अलग अपना धार्मिक महत्व भी है। लोग पहले के समय में गंगा नदी के पानी को जो है एक तरह से अमृत मानते थे और उनको लगता था कि गंगा में नहा लेने से हर इंसान का जो पाप है वो पूरा धुल जाता है और वो पूरा पवित्र हो जाता है। तो ऐसी लोगों की मान्यता है। तो ये सब धार्मिक ग्रंथों में लिखा गया है। अब हम आगे देखते हैं कि जल का जो है स्पिरिचुअलिटी के रूप में भी एक डिफरेंट महत्व है और ये जो है एक तरह से पवित्र और एक तरह से मानव से बहुत ज़्यादा कनेक्ट है। तो ये सब पॉइंट आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम आगे देखते हैं कि जल को संरक्षण और विकास के रूप में, तो भारतीय दर्शन में जल के संरक्षण और विकास के ऊपर भी लोगों ने बहुत ही पहलू दिए हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण बातें की है। जैसे आप जल को एक तरह से यूज़ कर रहे हैं तो उसके भी कुछ एक तरह से नियम कानून है, कुछ ऐसे भी उसके डिसिप्लिन है जिसको लोग को फॉलो करने चाहिए। और ये फॉलो करने से क्या होता है ना कि मनुष्य और जल का जो या प्रकृति का जो संतुलन है वो बहुत ही अच्छे से बना रहता है। अगले क्वेश्चन में हम आते हैं जो कि आठ नंबर है। तो इस क्वेश्चन में आपको करना है कि प्रारंभिक आधुनिक भारत में रोग और महामारियों पर आपको टिप्पणी लिखनी है।
यानी कि आधुनिक भारत में हम हमेशा देखते हैं कि कोई ना कोई महामारी और रोग आती रहती है। जैसे अगर हम लोग बात करें कि कोरोना के टाइम में हम भूल नहीं सकते हैं, तो ये भी एक तरह से महामारी थी जो कि पूरी दुनिया को प्रभावित की। तो इस तरह से हम और काफ़ी समय के बाद एक तरह से ऐसी महामारियाँ आती है जो उनको बहुत परेशानी होती है, जन धन और काफ़ी ज़्यादा एक तरह से लोग मर जाते हैं। इस तरह से आधुनिक भारत में भी इस तरह की बीमारियों ने हमेशा दस्तक दी है और लोग हमेशा इस पे विजय पाए हैं और लोगों ने भी एक तरह से इसका नया आविष्कार करके खुद को आगे ही बढ़ाया है। तो हम अब देखते हैं आंसर के थ्रू। तो आप इसका सबसे पहले परिचय लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ दिया है कि आरंभिक आधुनिक भारत में रोग और महामारियों का प्रकोप जो है वो ऐतिहासिक हमें चीज़ें सिखाती है, बिकॉज़ ये एक समय नहीं आई है, ये अलग-अलग समय में अपने प्रभाव को दिखाई है समाज पे, ऐसे आप समझ सकते हो। अब इसी तरह की एक महामारी जो है जो कि फैली थी, जो कि यहाँ पर दी गई है। तो आधुनिक भारत में स्टार्टिंग में जो है एक तरह से एक बीमारी आई थी जिसको हम लोग चोलेरा बोलते हैं। जैसे कि आप इस पिक के थ्रू देख सकते हैं, इसे हैजा भी बोलते हैं, जो कि एक तरह से अब बहुत ही डेंजर होती है, पानी से होता है, गंदे पानियों से होता है, आप ऐसे बोल सकते हैं। और ये जो बीमारी है वो 1817 में बंगाल में, जो कि अभी वर्तमान में हम लोग बांग्लादेश बोलते हैं, तो पहले वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश तो एक ही था। तो ये जो था उस समय बहुत ज़्यादा इसकी रिपोर्ट जो थी वो वायरल हो गई थी और इस बीमारी का प्रकोप जो है वो पूरे जगह ज़्यादा फैला। और इसका कारण ये था कि लोगों में जो स्वास्थ्य को लेकर है, पानी को लेकर जो समस्याएँ हैं, उसकी जागरूकता बहुत ही कम थी, यानी कि गंदे पानी के कारण ये बीमारियाँ फैली थी। और स्पेशली गंगा के किनारे या फिर प्रयागराज जिसे हम लोग इलाहाबाद बोलते हैं, तो इन स्थानों में ये जो बीमारी थी वो बहुत ज़्यादा हुई थी और काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था। और इसके अलावा हमेशा से ही नई नई बीमारियाँ आती रहती है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक तरह से टाइफाइड जो बीमारी है ये भी डेंजर है, मलेरिया हो गई, और ये जो दिया गया है तपेदिक जिसको हम लोग डेंगू बोलते हैं, जो कि मच्छर के काटने से होती है, टीबी हो गया, बुखार हो गया, इस तरह की जो बीमारियाँ हैं ना ये बहुत ज़्यादा नुकसान करती है और इसका सही से अगर इलाज ना हो तो फिर यह मौत का कारण भी बन जाती है। तो अभी के समय में तो इन सभी बीमारियों के लिए हमारे पास इलाज है और अच्छे लेवल के हमें जो सर्विस मिलते हैं, पर इन द स्टार्टिंग में ये सब चीज़ें नहीं थी, जिसके चलते बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। आप देख सकते हैं पोलियो का टीकाकरण भी जो है एक तरह से बहुत बड़ी समस्या थी, जब लोगों को आइडिया नहीं था। तो इस तरह से बीमारियाँ जो है हमेशा से ही जो है पूरी दुनिया पे प्रभावित हुई है और इसका प्रसार जो है काफ़ी तेज़ी से फैला है। पर हमेशा वैज्ञानिक ने, साइंटिस्ट ने और डॉक्टर्स ने इसका इलाज खोज निकाला है। ये सब चीज़ें तो आती रहेंगी, पर हमें उसके लिए रेडी रहना पड़ेगा। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं जो कि हमारा नौ नंबर क्वेश्चन है।
तो इसमें आपको करना है कि सिंधु घाटी सभ्यता के समय जल प्रबंध की प्रगति पर आपको टिप्पणी लिखनी है। यानी कि सिंपल में जो है सिंधु घाटी की जब सभ्यता विकसित हुई थी तो उस समय जो जल प्रबंध यानी कि जल मैनेजमेंट के ऊपर लोगों ने क्या एक तरह से प्रबंध किया था, क्या उसमें वो लोग सुविधाएँ या फिर क्या तरीकों का उन्होंने यूज़ किया था, इस पे आपको टिप्पणी लिखनी है। तो सबसे पहले सिंधु घाटी की सभ्यता क्या है, मैं थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन दे दूँ, देन हम अच्छे से इस पॉइंट को समझते। तो देखिए, सिंधु घाटी की सभ्यता को हम लोग हड़प्पा की सभ्यता के नाम से भी जानते हैं और यह डिग प्राणियों पर आधारित एक व्यवस्थित योजना के लिए प्रसिद्ध है। और ये जो सभ्यता है वो कांस्य युगीन सभ्यता भी थी, जो आज के उत्तर पूर्वी अफगानिस्तान से लेकर पाकिस्तान और उत्तर पश्चिम भारत तक फैली हुई थी। और ये सिंधु घाटी के पास जो है सिंधु नदी जो है वहाँ पर ये विकसित हुई थी और ये काफ़ी बहुत ही फेमस सभ्यता थी। और उस समय जल जो मैनेजमेंट थी उसको थोड़ा एडवांस में हम जान लेते हैं। जैसे कि आप इंट्रोडक्शन में यूज़ कर सकते हैं कि सिंधु घाटी की सभ्यता जो थी वो लगभग 2500 से 1900 ईसा पूर्व में विकसित हुई थी और इसका एक बहुत ही एक तरह से विश्व में अलग ही इसका इतिहास है और स्पेशली पानी को लेकर इसकी मैनेजमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा लोग फॉलो करते हैं। अभी के लोगों ने भी इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया है और इनका ये जो अध्ययन है वो सामाजिक और इनकी इकोनॉमिक जो व्यवस्था थी या फिर पर्यावरण से संबंधित जो थी वो बहुत ज़्यादा कनेक्टेड थी और लोगों ने इसका बहुत ही अच्छे से इस्तेमाल किया। जैसे कि हम लोग कुछ पॉइंट के थ्रू इसको हम लोग अच्छे से समझते हैं। जैसे इस पॉइंट में आप लिख सकते हैं कि, कि ये जो सभ्यता थी वो पानी के एक तरह से संचयन और एक तरह से विवरण, यानी कि पानी को कैसे बचाना है, कैसे उसका इस्तेमाल करना है, इसके लिए बहुत ज़्यादा महत्व रखती है। जैसे कि मोहनजोदड़ो हो गया या फिर हड़प्पा की सभ्यता हो गई या लोथल जैसे प्रमुख स्थलों में पानी के साथ जुड़े जो संचयन है उसके लिए विशिष्ट रूप से उदाहरण के लिए प्रस्तुत है। यानी कि इस लाइन में आप सिंपल बोल सकते हैं कि एक सभ्यता जब ख़त्म हुई तो उसके बहुत सारी चीज़ें जो है आने वाली सभ्यता ने लिया और उसी का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है पानी को मैनेज करने का। बिकॉज कोई भी जब नगर जब बनता है ना, आप खुद सोचिए ना, अगर आप एक नगर का निर्माण करते हैं तो आपको पानी के लिए भी सुविधाएँ उसके मैनेजमेंट सही से रखनी पड़ेगी, जो कि राजा महाराजा लोग के टाइम में होती थी। स्पेशली महलों में आपने देखा होगा कि वो अलग-अलग तरह के तालाब बनाते थे, डिफरेंट टाइप की चीज़ों का वो यूज़ करते थे। पानी को कैसे साफ़ और अच्छे से और इसका अच्छे से इस्तेमाल किया जाए, तो इसके लिए ये योजना बनाते थे अलग-अलग तरह के, तो उसी योजना को आने वाली सभ्यता ने भी अपनाया। अब दूसरे पॉइंट में आप लिख सकते हैं कि जल प्रबंध के लिए यह ना केवल सामाजिक, आर्थिक और सुविधाओं बल्कि यह भूमि, धर्म और सांस्कृतिक जो शासन थे उसको भी बहुत ही अच्छे से ये करते थे।
तो इन सभी चीज़ों को ये बहुत ही अच्छे से प्राप्त करते थे, क्योंकि पानी जो है वो हमारे जीवन का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसका अगर हम सही से चयन करते हैं या फिर सही से इसकी मैनेजमेंट करते हैं तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है। तो इस तरह से आप बोल सकते हैं कि ये जो प्रबंध है ये बहुत ही पुरानी है और अगर हम इसकी study करते हैं या फिर इस प्लेस पे जब लोग जाके खोजते हैं, रिसर्च करते हैं, तो वो देखते हैं कि इस समय जो है लोग कितने ज़्यादा विकसित हो गए थे, कितना ज़्यादा एडवांस उनका knowledge था कि उन्होंने इतने अच्छे से इन सभी चीज़ों की मैनेजमेंट की थी। तो ये सब चीज़ आप देख सकते हैं। I hope आप समझ गए और आपको किस topic पे चाहिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और बाकी जो बुक्स के आप लोगों ने कमेंट किए हैं उस पर मैं वीडियो बना रही हूँ। आगे आपको किस topic पे चाहिए आप प्लीज़ मुझे कमेंट करिएगा और ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाए रखिए और आपका exam बहुत अच्छा जाएगा। All the best and thanks for watching this video guys.